स्टार्ट करते हैं एक न्यू चेप्टर और बेसिकली ये जो चेप्टर है न ये यूनिट वन का है यूनिट नमबर वन का है बहुत छोटा सा चेप्टर है दो दिन में खतम हो जाएगा ये भी चेप्टर का नाम है हमारा अंडर राइटर आफ शियर सबसे पहले हमें समझना होगा कि अंडर राइटर क्या होता है फिर शियर्स एंड डिबेंचर भी है बट डिबेंचर का भी और शियर्स का सीम रहेगा दो चार सवाल हम देख लेंगे दोनों के सबसे पहला वर्ड और माइंड में जो कुश्चन होता है कि सर वाट इस दा अंडर राइटर वाट इस दा अंडर राइटर समझीएगा अंडर राइटर आपने बहुत पहले ज्यादा पहले भी ने ट्विल्थ क्लास में आपने शियर कैपिटल चेप्टर पढ़ा है और इ इसके अंदर ना कंपनी क्या करते थी कंपनी अपना शियर इसू किया करते थी किसको इसू क्या करती थी यह जैसे कि कंपनी ने डिसाइड किया कि हम एक लाग शियर बेचेंगे हमने decide किya कि कितने share issue करेंगे हम एक लाख और ये एक लाख share किसको sold करने जा रही थी ये सर अलग-अलग public को बेचा करती थी और जिसको हम क्या बोला करते थे सर जिसको हम बोला करते थे shareholder लेकिन यहाँ पर याद होगा कि एक problem था यहाँ पर याद होगा कि एक डर था और एक रूल बताया करता था हमारा लौ क्या कहता है कि अगर आप shares बेच रहे हैं तो बेचिये हमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन एक बात का खासा ध्यान रखना होगा कि आपको आपके company के कम से कम 90% shares बेचने होंगे याद है कुछ situation में आपको जो पैसा भी आपको shareholder ने दिया है उन सभी के पैसे वापस करने होंगे यानि अगर इन सभी shareholder ने मिलके मेरी company के 70,000 share को subscribe कर लिया तो क्या मैं अपने company का shares को issue कर सकता हूं तो जवाब no क्योंकि कितने सब्सक्राइब कर लें तो क्या मैं company का shareholder को share दे सकता है जवाब नहीं अगर मान लेते हैं मैं 90,000 share issue कर दूं मतलब 90,000 इन लोगों ने share खरीद लिया तो क्या हम अपने shares दे सकते हैं इनको बिलकुल क्योंकि minimum criteria क्या है तो 90% यानि जो भी company रही होगी XYZ तो इसके मन में डर तो होता होगा डर किस बात का होता होगा कि यार अगर 90% हमारे shares नहीं बिके तो जितने हमने खर्चे किये हैं prospectus में इतना सारा हमने advertisement किया है यह सब बरबाद हो जाना है क्योंकि आपको मैंने बोला भाया आपको shares बेचने और जब आप shares बेचने जाएंगे और आपको यह बात पता चले कि आपने इतनी मेहनत करी सारे काम करे और लास्ट में अंत में पता चला यार व बड़ी बड़ी company तो share issue कर देती थी उनकी तो बिकी जाने है जैसे रिलाइंस हो गया आपका या फिर टाटा हो गया या फिर आपका और भी बिप्रो कंपनी है TCS है यह सारी company ऐसे company है जो कि अपने shares को तो बेचे कि जट से बिक जाएगा क्योंकि इसके पहले से loyal customer loyal shareholder है ले मैं भी shares को बेचूं और shares बेचके मैं कुछ पैसा इखटा करूं जिससे मैं अपना सारा का सारा technology बहुत अच्छे लेवल पर लेके जाओं और आपको और better experience मिल पाए तो मैं भी चाहता हूं पैसे की ज़ुरत है मुझे तो मैं share बेचूंगा मैं बेचने जाओंगा तो मतलब इस pain को समझे इस problem को समझे कि company जब share issue करने निकलती है तो उसके सामने सबसे biggest challenge और biggest problem होता है कि उसके share बिग जाने चाहिए कितने बिग जाने चाहिए 90% अगर 90% नहीं भी का तो उसके सारे पैसे वापसी करने पड़ेगा आपकी सारी मेहनत खराब हो जाएगी इसी 90% को डर को हटाने के लिए कुछ हमने बहुत बड़े बड़े वेपारी ठेकेदार को लेके आए बहुत बड़े ठेकेदार होते हैं और generally ये जो ठेकेदार होते हैं इनके पास इतना पैसा होता है धेर सारा पैसा होता है खूब पैसा होता है इनके पास पैसा ही पैसा ह है वह ज्यादतर यह काम करता है वह पता ही क्या करते हैं बैंकर का कमाई क्लिक्श्थ गैज का यहीं तो होता है वो सीधा क्या करेगी मेरे और इसके बीच में obtain I am in मेरे और इसके बीच मेंeration अवल जाएगा मैं अपनी सिए इस बीच बेचने जा रहा है एक ल пад कर इसने बोला कि ठीक है भाई आप जो है आपके कंपनी के शिएर्स को बिकतुए विख्वाने का इसने प्रामिस कर लिया कि मैं शिक्षा धाम के सियर्स को इन लोगों ने व्यक्षा ने का वचन दे दिया मैं विक्षा देगा अगर नहीं विका तो मैं खरीद लूगा हमारे पास इतना पैसा है ना मैं आपकी कमपणी के सारे शेयर खरीद सकता हूं यानि एक तरीके से इसने ठेका ले लिया ठेकेदारी होती है न कि ये काम मैं आपका करवा दूँगा आप कैसे करवाना नहीं करवाना वो मेरी टेंशन है आप क्यों ले रहे हैं तो भाई जब ये मेरे लिए इतना कर रहा है तो इसका कुछ न कुछ तो लालच होगा कुछ न कुछ तो लालच होगा इसका क्या लालच होगा बताओ इसको चाहिए होगा यहां पर सर क्या चाहिए होगा इसको इसको चाहिए होगा यहां पर कमीशन इसको क्या चाहिए होगा कमीशन ध्यान से देखिए मैंने अपने शेर्स बेचने का ठान लिया है कि मैं बेच दूँ मैं बेचना चाहता हूँ और मेरे शेर्स को बिकवाने के लिए कौन आ गया ये कुछ तीन बड़े बड़े बहुत पैसे वाले लोग आ गए और बदले में ये मेरे से क्या मांग रहे है कमीशन मांग रहे है मैंने क्या करा अपना सारा शेर्स जितना भी शेर्स था मेरे पास जितने भी शेर्स थे सारे शेर्स उठाए और मैंने बोले भाई तुने अगर promise किया है तो ये ले तु शेर्स बिकवा दे सारे शेर्स इसको दे दिये अब इनके जानकार बड़े तगड़े होते है बैंकर के ना जानकार बहुत सारे होते है क्योंकि बैंक के अंदर customer ही इतने है सभी को message कर दिया ये ले भाई share खरीदे ले फाइदा होगा और इसने सारे के सारे shares क्या करें public को बेच दिये अब बदले में मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे इसको क्या देना पड़ेगा commission मैंने कितने shares बेचे हैं आप बताइए मैंने एक लाक shares बेच दिये और 10 रुपे का एक है तो बताइए कितने shares बेच दिया know 10 लाक अगर मैं अकेले बेचने जाता तो शायद मैं ना बेच पाता और जिसने मेरे shares को बिकवाए हैं क्या मुझे उसे commission देना पड़ेगा मैंने बोला Deal तो पांच परसेंट का कमीशन हो जाएगा पहले इन दोनों के बीच में बात हो जाती है तो पांच परसेंट का कमीशन के हिसाफ से मुझे कितना पचास हजार रुपए इसको क्या दे देना होगा एजा कमीशन दे देना होगा जो यह वेक्ति है ना यह वेक्ति इसको बोला ज तो अंडर्राइटर कौन होता है जो की हमारे शेर्स को विक्वानी की क्या ले लेता है एक गरेंटी ले लेता है उसे बोला जाता है अंडर्राइटर तो हमें निकालना है चैप्टर का नाम क्या है अंडर्राइटर ऑफ शेर्स या डिवेंचर चैप्टर का नाम है अंडर्रा यह बीचने में इसको सर्फ कितना बेच पाएं कि सते हजार अब भाइय थीज और नहीं बेच पाएं तो इसने क्या बोला था अगर मैं नहीं बेच पाऊंगा तो मैं ही खरीदूगा इसको यही बात done हुई थी, तो अब 30,000 किसको लेना पड़ेगा, इन विचारों को खरीदना पड़ेगा, तो इसके उपर liability आ जाएगी, that is कहा जाएगा, underwriter की liability आ गई, कि इने payment करना है हमें अब, ठीक है, चाहे commission काट करके करें, चाहे जैसे भी करें, तो और भी हम इसको और आप shares है, तो shares के उपर आप maximum 5% commission दे सकते हैं, इससे जादा नहीं दे सकते, और अगर debenture है, तो आप maximum 2.5% commission दे सकते हैं, इतना नहीं दे सकते, और जितना question में कहेगा, क्योंकि सवाल कहता है, कि आप commission निकाल के दिखाए, as per law, तो आपको देखना पड़ेगा, shares वाला है, तो shares के उपर कितना commission निकाल दोगे, और अगर debenture वाला question हुआ, तो कितना निकाल दोगे, अगर question कहता है, कि 2% commission तै हो चुका है, तो 2 निकाल देना, question कहता है, 4% तै हो चुका है, तो 4 निकाल देना, अगर question कुछ नहीं करा, तब आपको यह percentage आपको याद रखना चलिए अब आगे देखते हैं कि और टेटे इंप्लॉई कि हां तो खरीद ले तो कंपनी का तो मेन परपस बेचना है अगर कंपनी का बिग नब्बे हजार तो चलेगा कंपनी ऐसा नहीं है कि बाहरवाला ही है कोई भी खरीदे बस ही है बिखने चाहिए चाहिए वह अपने आस पर उसमें बेचते घर में बेचते चलिए अब इसमें कुछ सिक्षा धाम लीमिटेड ने डिसाइड किया कि शिक्षा ध्हाम लिमिटेड ने डिसाइड किया कि किया कि कि इसने ऐड़ेगी है स्योनकी कि साथे इस्यConf कि कि ने याजग इस्यु की अब एक लाग С Environmental मुझे बेचना है और दरेट मैं 10 rupees एजीच अब मेरे सामने चालेंज है कि मुझे अपनी कंपनी केा सबीचने कितने कि देस्जीज बेचने हैं एक लाख दस रूपए का यानि इस एक लाग को बेचने के लिए मैं भी चाहरा हूं और कौन चाहरा है बैंक भी चाहरा है अब इस शेर्स को बेचेंगे तो मैंने बुला यार तेरे बसकी बात नहीं है इस एसे बैंक और किसी को बुला ले अपने एक दोस्त को लिया कम से कम अगर तू नहीं बेच पाया और तू पता चला इंसॉल्बेंट हो गया तो बुला कोई बात नहीं एक और मैं अपने फ्रेंट को बुला लेता हूं SBI को बुला लेता हूं SBI भी क्या बन गया यहां पर? Underwriter बन गया यह दोनों कौन हो गए? सर यह दोनों हो गए हमारे underwriter हो गए ठीक है? अब बोला भाई तू दोनों मिलके मेरे 1,00,000 शेयर बेचोगे तो पहले तो ये बताओ कि तू कितना बेचेगा और तू कितना बेचेगा इसने बोला कि बराबर बराबर बेच देंगे हम दोनों यानि इसने एक responsibility ले लिया कि मैं बेच दूँगा और इसने responsibility ले लिया मैं कितने बेच दूँगा पचास, पचास पचास बेच दूँगा तो जो ये underwriter responsibility ले लेता है न कि मैं इतने इतने बेच दूँगा इसको बोला जाता है gross liability अलग अलग पाँड़ पचास-पचास पचास पे मिलेगा इसके 50,000 थे इंटू में 5,000,000 हो जाएंगे और 5,000,000 पे इसको 5,000,000 पे इसको जितने जो बेचेगा उसके उपर और भाई मैं भी बेचने के लिए फिराक में हूँ मैं भी सोच रहा है यार यह दोनों अगर फिसेटे निकल गए बीच में तो क्या होगा फिर हम भी तो बेचे हैं अगर यह दोनों ने बहुत बड़ी बाते कर दी के ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे मैं भी लगा रहा हूँ को भाको तो मैं बोल दूंगा मैंने बेंक को बेच सी अब होगर यह जब इतने गए इन दोनों ने बहुत सारी बाते तो बहुत सारी की चॉटल शेयर जो व इसने बेचा चालिस अजार शेयर कप और इसने बेचा 30,000 share यानि बाते बहुत करीन उने लेकिन ये कितना बेच पाया 40,000 और ये कितना बेच पाया 30,000 इसको बोलते हैं marked marked application तो marked application क्या होता है sir कि जितना एक gross liability क्या होता है जितने हमने बोला बेचेंगे that is a gross liability और marked application का मतलब जितना उसने बेच दिया mark तो इसका मतलब sir इसकी responsibility बन गई थी नहीं बन गई थी देखा जाए तो अगर काइदे से देखो आप यहाँ पे मेरे सवाल में तो भाया तेर को 10,000 और बेचने चाहिए थे और तेर को भी 20,000 बेचने चाहिए लेकिन तुने यह नहीं बेचे इन दोनों तो बेचा कुछ ना कुछ यह effort कर रहा था तो यह effort करके इसने भी 10,000 बेच दिये इसने कितने बेच दिये 10,000 बेच दिये यानि अगर इसने 10,000 बेच दिये तो यह जो company directly 10,000 बेच रहा है इसका benefit भी इसी को दिया जाएगा इसी को दिया जाएगा किसको दिया जाएगा आपको ICIC और SBI को इसका benefit मैं बोलूँगा चल तुने जो अपनी महनत करी करी मैंने भी महनत करी है तो तेर को यह benefit दे देते हैं तो 10,000 है तुम दोनों के ratio में जो तुमारी liability का ratio था ना इसी ratio के अंदर तुमारे यह तुम्हें फाइदा दे रहा हूं चलो तो 5000 तुमारे और कम कर रहे है लाइबिलिटी और तुमारे भी कितने लाइबिलिटी कम कर रहे हैं 5000 इस 5000 को जो की company ने बेचा इसको बोलेंगे अन्मार्क्ड अन्मार्क डेप्लिकेशन समझ में बात यह सारे वर्ड आएंगे कुश्टन के बीच मां मार्क डेप्लिकेशन अन्मार्क तो आपको पता होना चाहिए और अन्मार्क का भी benefit इसको मिल जाएगा और अन्मार्क का जब benefit मिलेगा तो किस ratio में मिलेगा सेम जिस ratio में इसकी gross liability रही थी अब यहां पर देखा जाए तो 5000 इसको और बेचने हैं और इसको 15,000 अब तो कोई 4 बचता नहीं तो यह हो जाएगा इसका net liability तो आपका एक gross liability था और एक net liability हर बार examiner आपसे सवाल पूछेगा अंडर नाइटर के net liability बता दो कितनी हैं बस और net liability कितनी बन गे इसकी इसकी 5000 शियर की और इसकी 15,000 तो ध्यान से देखो तो इसको 5000 शियर के पैसे अपने घर से देने होंगे मुझे मैं नहीं दूँगा यह अपने घर से लाएगा तो यानि मेरा जो ICICI bank है यह अपने घर से 5000 के पैसे खुद खरीदेगा और 10 रुपे के इसाफ से मुझे कितना दे देगा 50,000 और जो हमारा दूसरा है कौन है SBI SBI bank 15,000 शियर खरीदेगा और 10 रुपे के इसाफ से अपने घर से कितना लेके आएगा 10,000 लेका आएगा अपने घर से तो यह वाले शियर अल्टीमेटली देखा जाए तो बाहर वाले नहीं खरीदेगा अब मैं कमीशन की बात करूँ तो कमीशन मैंने सपोस करो हमारे बीच में मेरे डील डन हुआ है मैंने लिखा डील नहीं लिखा तो डील 2% पे डन करके बात करी थी तो भाई यह 50,000 तेरी रिस्पॉंसलिटी थी और तू 5,000,000 बेचता उसके उपर 2% तुझे मिलता यानि देट इस तेरा कमीशन के इतना बन रहा था 10,000 मैं तुझे 10,000 रुपे दे दूँ आई से बैंक सेम SBI को भी क्या कहूंगा मैं भाई SBI मेरा 13 जो था 50,000 यानि 5,000,000 की रिस्पॉंसलिटी था 2% हमारे बीच में डन हुआ ता मैं तुझे भी 10,000 दे दूँआ यानि मेरे देने की लाइबिलिटी कितनी बन रही है 10,000 रुपे मुझे देना है 10,000 मुझे देना है SBI को लेकिन मुझे लेना भी है इंसे क्योंकि इन्होंने नहीं बेच पाए थे शेयर तो मुझे कितने लेने 50,000 लेने आइसी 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 आइसे और SBI से कितने लेने मुझे डेड़ लाग रुपे कितना लेना है हमें डेड़ लाग अब इसकी कई बार सवाल में बोला जाता है इसकी जनल भी करके दिखा दूआ अगर हम इसके जनल एंट्री की बात करें अगर मैं इसकी जनल एंट्री की बात करूँ अंदर आगे बैठ जोओ अगर मैं जनल एंट्री की बात करूँ तो जनल एंट्री भी सार इसमें पूछ लेता एक्जामनर ठीक है अगर जनल एंट्री की बात करें तो जनल एंट्री कैसे करेंगे दिमाग लगाते हैं चलो जन जनल एंट्री में भाई पहले एंडर राइटर कौन एंडर राइटर यहां पर हमारा आइसी इसे बैंक है और SBI State Bank of India मैंने बोला ICICI SBI पहले तो तू पैसे निकाल अपने जेब से तब तो हम देंगे तरको क्योंकि मुझे तेर से लेना है तो बोला भाई कितना लेना है उसकी जनल एंट्री के फॉर्म में बता दो तो कंपनी कहेगा ICICI से पैसा लेना है SBI से पैसा लेना है और क्यों लेना है भाईया Share capital का पैसा लेना है इस से कितने लेने थे 50,000 और इस से कितने टोटल कितना लेना है मैंने बोला ठीक है भाई मैंने बोला अब तो पैसा ला तो अंडर राइटर भी बड़े चलाक होते हैं यह अपना कमीशन काट के मुझे पैसा देंगे इसको मुझे कमीशन कितना देना था 10,000 इसको देना था और 10,000 इसको तो मैंने बोला ICICI जा घर से 50,000 रुपए लाके दे मुझे, ICICI ने बोला तो 50 तो देने थे, लेकिन 10 मेरे कमीशन देगा, तो सेटल करके entry कर लेते हैं, तो आप entry करेगा, ICICI bank क्या करेगा, bank में मुझे पैसे देदेगा, bank account debit, लेकिन कितने पैसे देगा, मात्र 40,000, और 2 कौन देगा, समझ मैं, कितने देगा ये, 40, एक entry बीच में missing रहे गया, मैं उसको पहले कर देता हूँ, पहले commission due कर दे इनकी, मैंने बोला भई, underwriter commission, किस-किस को देना है, ICICI को देना है, और किसको देना है, SBI को देना है, ICICI को कितने commission देने हैं सर, 10,000, और इसको कितने देने हैं, 10,000, total कितने commission बनें, 20,000, ये entry किसकी है, सर, इस entry का मतलब क्या है, being मैं बाद में लिख दूँँगा, दुबारा question करूँगा, इस entry का मतलब है, कि तुमने इतने liability थे, और इस liability को तुमने acquire किया है, इतने पैसे तुमसे लूँगा, इस entry का मतलब ये है, कि तुमारे commission इतने बन रहे हैं, मैं payment करूँगा, मैं payment करूँगा, समझ मैं ये बात अब, अब एक और net की entry कर दे, अभी तक lane दिन हुआ नहीं है, सिर्फ बात है चल रही है, ना तो उसने मुझे पैसे दिये, ना तो मैंने उसको पैसे दिये, अब net में payment ले लेते हैं, अब ICI से बोलेगा भाई, आजाते हैं, पैसे लेने देने की बात कर लेते हैं, तो ICI, ICI और SBI दोनों पैसे देंगे, पचास, तो मैं दे दूँँगा तेरे को कितना, चालिस और ये कितना दे देगा, और टोटल बैंक में कितने आ जाएंगे, यहां तक आप से question पूछा जाएगा, दस नमबर का question आपके exam में पूछा जाएगा, बस इसको एक format के terms में हम क्या करेंगे, इंप्लिमेंट कर देंगे, एक format के terms में, यहां तक समझ में आ रहा है, clear है, तो अभी तक हमने क्या क्या देख लिया सर, फटा फट क्विकली देख लेते हैं, वाट इस दा अंडर राइटर ऑफ शियर, अंडर राइटर शियर क्या होता है, अंडर राइटर शियर का मतलब होता है, हमारे शियर जब 90% से कम बिख पाते हैं, इस वज़े से हम किसी एक ऐसे वेक्ति को ले लेते हैं, जो कि हमारे शियर बिखवाने की responsibility ले लेता है, उसको क्या बोलते हैं, अंडर राइटर, और जो responsibility लेता है, उसको एक commission दिया जाता है, अगर law के हिसाब से चले, कुछ ना बोला जाए, तो commission fix है, shares पे 5 और डिवेंचर पे 5%, otherwise, जो इन दोनों के बीच में deal हो जाए, वो रहेगा, अब इस case के अंदर, जो shares underwriter, मेरे वाले example में क्या था, दोनों underwriter, यानि 2 example में लिए, दो लोगों को मैंने जिम्मेधारी लिए, जो person जिम्मेधारी ले लेगा, उसको कितने कितने share लेगा, यह खुद ही बोल देगा, मैं तेरे इतने बिखवा दूँगा, मैं तेरे इतने बिखवा दूँगा, तो उसे क्या बोला जाएगा ग्रॉस लाइबिलीटी बोला जाएगा ठीक है ना ग्राइबिलीटी के बाद ये जब बेच के आएंगे तो जितना ये बेच पाएंगे उसको बोलेंगा TRяжओ और जितना कंपनी बेच के आएगा खुद बेचेगा अपने दम पे उसे क्या बोलेंगे अनमाट इसके बाद माइनस प्लस करके देखेंगे अगर अभी भी इसके शियर्स कम पढ़ रहे हैं बेचने के लिए तो उसे बोलेंगे नेट लाइबलिटी ज़रूरी निया कि हमेशा आए में और नेट भी अगली एंटरी में मैंने ट Deus कर ने करना है कर सकते हों यहां तक क्लियर्स जितने बच भी लाइव सटाफट से बता दीजैंहां तक को यहां तक कोई ै आउट है तो